आपने 15 सूरा पढ़ा है कुरान का? मैं 2-3 सूरा पढ़ा हूँ सर अच्छा जी, my way is highway आप तो जफर के फैन हैं तो आप तो ये डिफेंड करेंगे जरूर से कि जफर ने बोल दिया कि 10 से 15 सूरा जो है वो पढ़ करके हम लोग क्या है पूरे कुरान को समझ सकते हैं आप तो ये मानते हैं ना 10 से 15 सूरा पढ़ के पूरा कुरान को समझ सकते हैं सर उन्होंने किस से बोला मलम है अगर तुमने चावल पकाने के लिए रखता है ना तो पूरी चावल को दबाके देखा नहीं चाह सकता है पता चलता है पका या नहीं पका को चावल नहीं है यह कोरान है यह चावल अगर इंसान का हाथ दबाकर करके चेक करने लगो इनसान अभी मैं एग्जामपल दे रहा हूं अगर इमीलाय का पूरा बॉडिडी चेकश्य कर लो समझे तो यह एक्जमपल इस त तरीके इससे शेट कसे नहीं बेंचा चाल नहीं बठा रहे हम लोग घर में चाल बैठके नहीं बना रहे भिरियानी नहीं बना रहे हम लोग कुरान की बात कर और कुरान में 15 सूरह से आप पुरान को नहीं समझ सकते समझे रहे ना आपको accept करना होगा इस बात मैं इस मैं मैं कहना यह चाहता हूं वह बी एक कि पंदरह सूरह पढ़ गरान समझ मैं नहीं का?" रिल्धी का है मेरे पास लेकिन पता भी है लुख गता तहा कौन से किसा को इडायट दया चारा है को सासुरा कौ मेरे भालाइए को सा चुरा कॉपर हो मैंने स्टार्टिंग कोल पॡ्र के फड़ने शुरू किया हू हाँ सुरू पड़ा हुआ पहले से मुझे याद है। मैं धुकान मेरे कुरान है। मैं अभी गर्वाइब हुआ। पहले से पहले से वाजूद रहते तो मैंने पड़ा भी है। उसमें लिखावा सब तारीफ लग के लिए जो थमाम जहानकरब है। बड़ा महर्बान नहांत रहम करने वाला है बजले के दिन का मालिक है तो यह क्या समझ में नहीं आए इसमें चलो बता हो मुझे इतनी में बता हो कि क्या नहीं सब्सक्राइब यह जो कुरान के अंदर आयते हैं जो अलफाज है जिकने भी शब्द है अल्ला ने बोला है लेकिन यह कुरान का मतलब पता है बाई कुरान का मतलब पता है लिटरल मीनिंग पता है कुरान का लिटरल मीनिंग क्या है मुझे लगता है मुझे लगता है पढ़ो पढ़ने वाली ये खिताब है तो अल्ला ताला ने इसको इस तरीके से नाजिल किया है ताकि जब इनसान उसको पढ़े तो उसको समझ में आए कि ये अल्ला की तारीफ हो री ना कि मेरी तारीफ हो अगर वहां अल्ला ताला ऐसे नाजिल करते कि सब तारीफ मेरे लिए है जो मैं रबूलालमीन हूँ तो मैं जब उसको पढ़ूँगा तो मुझे लगेगा मैं अपने बारें बात कर रहा हूँ समझ में आ रहा है और यह हर राइटर करता है इंक्लूडिंग सच वाला जो आपके टीचर है वह भी करते उनके जाके अबाउट सेक्षन जाके पढ़िए वहां पर उन्हों ने इसी तरीके से थर्ड परसन बात किया जोट वाले ने बोला कि क्योंकि कुरान इस तरीके से नाजिल हुआ कुरान पढ़ने वाली किताबी इसलिए थर्ड परसन में ज्यादा आया है लेकिन फर्स परसन में भी आता है सेकंड परसन कुरान में आपके जूट वाले ने बोला कि कुरान में कहीं भी थर्ड परसन में है पूरा जी टीवी पे बैठके बोला है उन्होंने जी न्यूस पे जी टीवी पे तो क्योंकि सास भी कभी बहुत ही आता है तो जी न्यूस आके बोला उन्होंने कि 3rd person में है पुरा कुरान में पहला सूरा जो सूरा में पढ़ रहा हो ना उसी में या कना बुदू या कनस्तहीन है हम तेरी ही बाद करते सिकेंड पर्षेन है पहले ही सूरा में बोल्ड हो जाते हो जूट वाला समझ रहे तो यह कैसा होता है समझ रहे यह सब क्लेम जूटा क्लेम है जो कि आप लोग कर रहे या आपके जो टीचर उस्ताज वो लोग कर रहे और इस पे वह पीछे भी अड़ गए तो इसलिए माइवे इस हाइवे यह क्लेम करने को फाइदा ने इस पर डिबेट करके वह जाहिल जाहिल चिलना रहे था आपको इस पे मुफ्तियासिय से डिबेट भी हुआ और उस पे वह बुरी तरीके से पिटे वह जूट वाला आपने जो लोगों को जो वीडियो दिखाया तो मैं यह प्रूफ कर रहा हूं कि मैंने सही दिखाया क्योंकि देखिए उनका सपोर्टर नहीं कर पा रहा है तो यह बात करता है कि मैं सही बता रहा हूं कि जफर हैरेटिक इन लायर जफार हेटिक एक जूटा है यह प्रूफ कर रहा है आप यहां पर आना डिख नहीं कर पाना हमारे चैनल आयर्पींशी इंदिया को सब्सक्राइब करें और बिल बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा सारा वीडियो अब तक जरूर पहुंचे